हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने सब्सटेंसेस की Physical Properties क्या होती हैं, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, इसके बारे में पढ़ा। अब Physical Properties जो हैं किसी भी सब्सटेंस की, वो कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं? ऐसी प्रॉपर्टीज़ जिनको मेज़र करने के लिए या ऑब्ज़र्व करने के लिए हमें उस सब्सटेंस में कोई चेंज नहीं करना पड़ता। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम बात करते हैं टेम्परेचर की, किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर आपको टेम्परेचर नोट करना है, ठीक है, तो आपको जैसे आपको ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर नोट करना है, एक मनुष्य का आपको टेम्परेचर नोट करना है, तो क्या आपको उसकी बॉडी में कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है कि वो सो रहा है तभी हमें उसका टेम्परेचर नोट करना है, या वो चल रहा है तो भी तो ही हमें उसका टेम्परेचर नोट करना है, या किसी भी और तरह के चेंजेस। ये तो मैंने एक नॉर्मल चेंजेस की बात कही है, सिंपल जो चेंजेस हैं, लेकिन किसी भी तरह का चेंज हमें करने की ज़रूरत नहीं है अगर हम किसी ह्यूमन बॉडी या किसी भी और ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर मेज़र करते हैं। तो जो भी Physical Properties हैं उनकी मेज़रमेंट करने के लिए हमें उस सब्सटेंस में कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस वीडियो में हम कुछ Physical Properties के बारे में पढ़ेंगे और हम उनकी मेज़रमेंट कैसे करते हैं, उनको कैसे नापते हैं, हम कैसे मापन करते हैं उनका, और उनकी एसआई यूनिट्स क्या हैं ये भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले जिस Physical Property के बारे में पढ़ेंगे वो है मास एंड वेट। अब मास एंड वेट नॉर्मली जो है, अ, मास और वेट एक, अ, एक दूसरे की जगह पर यूज़ कर लेते हैं हम, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। साइंस की टर्म्स में, साइंटिफिक टर्म्स में मास एक अलग चीज़ है और जो वेट है वो एक डिफरेंट चीज़ है। ठीक है, तो मास क्या है? Mass is the amount of substance, amount of matter, amount of matter present in the object. किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर आप मास देखना चाहते हो, मास को हिंदी में बोलते हैं द्रव्यमान, और जो हम किलोग्राम में नोट करते हैं ना, किलोग्राम में जो हम बताते हैं वो मास ही होता है। जैसे आप लेकर आए हो वन किलोग्राम आपने एप्पल खरीदे, ठीक है, तो what does this one kilogram mean? इस वन किलोग्राम एप्पल का क्या मतलब है? Means we have bought, we have bought apples in which amount of matter is one kilogram. ठीक है, तो हमने वन किलोग्राम एप्पल का क्या मतलब है कि हमने जो एप्पल्स खरीदे हैं उनके अंदर जो टोटल मात्रा है पदार्थ की वो एक किलोग्राम है, और ये वन किलोग्राम क्या है? ये है उन एप्पल्स का मास यानी कि द्रव्यमान। ठीक है, और इसकी जो एसआई यूनिट है वो क्या है? किलोग्राम है। ओके, ये तो हो गया मास। इसके बाद हम बात करते हैं वेट की। ठीक है, वेट क्या है?
नॉर्मली जब हम जैसे आप कोई वेइंग मशीन है, ठीक है, वेइंग मशीन होती है ना जिस पर कि वेट हम अपना देखते हैं कि हमारा वेट कितना है, वेइंग मशीन हम उसको बोलते हैं। लेकिन एक्चुअल में जो हम मेज़र कर रहे होते हैं ना वो वेट नहीं होता है, हम वेइंग मशीन से एक्चुअल में मास मेज़र करते हैं कि हम कितने किलोग्राम हैं, हमारे अंदर जो सब्सटेंस मैटर का अमाउंट है वो कितना है, हम उससे वो मेज़र कर रहे होते हैं, लेकिन नाम इसको देते हैं वेइंग मशीन, ठीक है। But weight is different from mass. तो वेट है क्या? Weight is the force of gravity. Force of gravity के बारे में आपने सुना होगा। फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है? एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट। एक ऑब्जेक्ट पर जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी कार्य कर रहा है उसे हम उस ऑब्जेक्ट का वेट कहते हैं, और वेट को हिंदी में हम भार कहते हैं, ठीक है। तो वेट एक्चुअल में क्या है? वेट है एक्चुअल में एक तरह का force. Weight is the force. और फोर्स की यूनिट्स क्या होती हैं? एसआई यूनिट्स। फोर्स की एसआई यूनिट होती हैं न्यूटन। <coughs> आपने नाइन्थ में, टेंथ में, नाइन्थ में पढ़ा हुआ है कि फोर्स की एसआई यूनिट, बल की एसआई यूनिट क्या है? न्यूटन होती है। न्यूटन जो कि एक साइंटिस्ट हैं, साइंटिस्ट थे, उनके नाम पर ही इसकी यूनिट्स का नाम दिया गया Newton. Force of gravity, force of gravity Hindi में हम इसे गुरुत्व बल भी कहते हैं, ठीक है। और हम जानते हैं कि अर्थ पर जितनी भी ऑब्जेक्ट्स हैं सभी ऑब्जेक्ट्स को अर्थ जो है अपने सेंटर की तरफ पुल कर रही है, अपने सेंटर की तरफ खींच रही है। Every object on the earth is pulled by earth, ठीक है, pulled by earth towards its centre. अपने केंद्र की तरफ अर्थ हर ऑब्जेक्ट को खींच रही है, और ऐसा करने में वो जो उस पर फोर्स लगा रही है उसे हम गुरुत्व बल यानी कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी या सिंपल ग्रेविटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट का जो वेट है वो एक्चुअल में एक फोर्स है जो कि अर्थ उसके ऊपर लगा रही है। अगर मैं ये बॉल कह रही हूँ, इस बॉल के ऊपर अर्थ जो नीचे की तरफ फोर्स लगा रही है तो वो क्या है? वो है उसका वेट, ठीक है। और वेट को हम मेज़र करते हैं किसमें? न्यूटन में। लेकिन इस बॉल के अंदर जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है that is its mass, और मास को हम मेज़र करते हैं ग्राम या किलोग्राम में, लेकिन एसआई यूनिट इसके किलोग्राम है, ठीक है। तो वेट, अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट का वेट मेज़र करना है तो मैंने क्या बताया कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है, सॉरी वेट क्या है? वेट है force, and force is equal to M multiply G. अगर ये फोर्स, फोर्स ऑफ ग्रेविटी है तो हम इसको जी से मल्टीप्लाई करते हैं। तो आप एम क्या है यहाँ पर? एम इज़ मास। मास को जैसे कि मान लो आपका मास है सिक्सटी किलोग्राम, ठीक है। तो अगर आप अपने मास को जी से, जी जो कि नॉर्मली लगभग टेन के इक्वल होता है, तो आपका वेट कितना है? आपका वेट है सिक्स हंड्रेड न्यूटन, ठीक है। ये क्या है? ये हमारा वेट होगा।
I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि weight is a force of gravity, जबकि मास क्या है, amount of matter present in the substance. अब इन दोनों में एक और डिफरेंस भी है। अब आपके, आपकी बॉडी के अंदर जो अमाउंट है, या हम बॉल की ही बात ले लेते हैं, बॉल का ही एग्जांपल ले लेते हैं। इस बॉल, ये बॉल जो है जिस सब्सटेंस की बनी हुई है, इसके अंदर जितना भी पदार्थ है, जितना भी मैटर है, उसका अमाउंट तो चेंज नहीं होगा, वो तो वैसे का वैसे रहेगा जब तक कि वो बॉल कट नहीं जाती, फट नहीं जाती, उसका कुछ हिस्सा कट कर गिर नहीं जाता, तब तक उस बॉल के अंदर अमाउंट ऑफ मैटर हमेशा सेम रहेगा। तो इसका मतलब मास तो कभी चेंज नहीं होगा, लेकिन उस बॉल का वेट चेंज हो सकता है। बॉल का वेट कैसे चेंज होगा? क्योंकि हम जानते हैं कि जो अर्थ है, अर्थ हर ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींचती है, ठीक है, और सेंटर की तरफ जब वो खींचती है तो जो फोर्स इसके किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर लगेगा वो डिपेंड करता है इस डिस्टेंस पर। ये जो डिस्टेंस है ना सेंटर और इस ऑब्जेक्ट के बीच में, उस पर डिपेंड करता है। तो अलग-अलग जगह पर फोर्स ऑफ ग्रेविटी चेंज हो जाता है, ठीक है, जी की वैल्यू थोड़ी-थोड़ी चेंज हो जाती है, इसलिए फोर्स भी यानी कि वेट भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि मास जो है ऑब्जेक्ट का वो कभी चेंज नहीं होता, फिक्स अमाउंट है वो, जबकि वेट जो है वो चेंज हो सकता है। तो यहाँ पर हम ये पढ़ते हैं mass of a substance is constant, वो चेंज नहीं होता, जबकि weight may vary from one place to another due to change in gravity, जबकि वेट जो है वो चेंज हो सकता है एक जगह से दूसरी जगह जाने पर। इसलिए जब हम इन टर्म्स को यूज़ करते हैं, हमें सोच कर यूज़ करना है कि हम मास बोल रहे हैं या वेट बोल रहे हैं, क्योंकि हमें अब पता है कि मास जो है वो अलग है और वेट अलग चीज़ है, ठीक है। तो मास मेज़र करने के लिए अगर आपको लेबोरेटरी में, लेबोरेटरी में क्या करना होता है, हमें कई सारे सॉल्यूशंस बनाने होते हैं, हमें कई सारे, हिंदी में अगर मैं कहूँ तो हमें कई सारे घोल या हमें कई सारे विलयन बनाने पड़ते हैं। और विलयन बनाने के लिए हमें जो केमिकल है हमारा, मान लो मुझे सोडियम क्लोराइड का विलयन बनाना है, सोडियम क्लोराइड का सोल्यूशन बनाना है, तो उसके लिए मुझे एक लीटर के अंदर, एक लीटर वाटर में कितने ग्राम सोडियम क्लोराइड डालना है। अगर मैंने, किसी ने मुझे बोला कि टेन या वन ग्राम सोडियम क्लोराइड डालना है इसमें, वन ग्राम, ठीक है, तो आपको वन ग्राम मेज़र करना पड़ेगा। और वन ग्राम आप जो तराजू होते हैं एक फ्रूट बेचने वाले के पास या सब्जी बेचने वाले के पास या फिर आ, राशन का सामान बेचने वाले के पास, उससे तो आप वन ग्राम मेज़र नहीं कर सकते हो। तो लेबोरेटरी में ये छोटे-छोटे मास को मेज़र करने के लिए एनालिटिकल बैलेंस होता है, या हम उसको फिजिकल बैलेंस भी कहते हैं, जो ये है इस टाइप का आपको लेबोरेटरी में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें हम रखकर आ, किसी भी सब्सटेंस को, ये इसमें यहाँ पर ये दो पैन्स हैं, एक में आप जो वेट होते हैं वो रखते हैं, मास रखते हैं जो आपके पास छोटे छोटे एक ग्राम का, दो ग्राम का, आपने जितना भी केमिकल लेना है, उसके अंदर हम जैसे आप सिंपल भाषा में बट्टे बोलते हैं उनको, है ना, जिससे कि तराजू पर रखकर तोला जाता है कि आपको एक किलोग्राम लेना है तो एक किलोग्राम का बाट, ठीक है, तो वो रखते हैं। और दूसरी साइड पर क्या रखते हैं, वो केमिकल रखते हैं और इससे जो है वो बहुत ही एक्यूरेटली, बहुत ही अच्छी तरीके से सही मेज़रमेंट हो जाती है मास की, ठीक है। क्योंकि लेबोरेटरी में हमें केमिकल्स किलोग्राम्स में नहीं चाहिए होते, हमें बहुत कम कम अमाउंट, कई बार तो कि मिलीग्राम में चाहिए होते हैं, और मिलीग्राम या ग्राम में मास को मेज़र करने के लिए ये बहुत अच्छा बैलेंस है, एनालिटिकल बैलेंस भी इसको कहते हैं, ठीक है। और हम जानते ही हैं कि one kilogram is equal to thousand gram, हम इसको मिलीग्राम में भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरी फिजिकल क्वांटिटी के बारे में हम पढ़ेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में, that is volume. और वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम हिंदी में आयतन कहते हैं इसको। Volume is the amount of space occupied by a substance. ये हमारे पास एक बॉक्स है, इस, इस बॉक्स का वॉल्यूम क्या है? ये आपको देखने में तो रेक्टेंगल जैसा लग रहा है, लेकिन अगर मैं इसको ऐसा बना दूँ तो ये आपको अब एक बॉक्स लग रहा होगा, है ना। ये एक बॉक्स है। इस बॉक्स का वॉल्यूम क्या है, इसका आयतन क्या है? आयतन वॉल्यूम होता क्या है, इसके अंदर कितनी जगह है, इसने कितना स्थान घेरा हुआ है, वो इसका वॉल्यूम है, है ना। इसके अंदर अगर मान लो आपके पास एक सिलेंडर है, एक स्टील का आपके पास सिलेंडर है, आपने उसके अंदर पानी भर दिया, पूरा पानी से भरा हुआ है, तो अगर आप इसके अंदर पानी आता है दस लीटर, तो आप क्या कहोगे कि इसके अंदर जो पानी भरा हुआ है उसका आयतन कितना है, उसका वॉल्यूम कितना है, टेन लीटर। अगर इसके अंदर टोटल जो वाटर है वो टेन लीटर आता है तो इस सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होगा? सिलेंडर का वॉल्यूम क्या है, यानी कि टेन लीटर है, है ना। तो ये टेन लीटर क्या है, टेन लीटर वो स्पेस है जो कि इस सिलेंडर के अंदर है, है ना। तो ऐसे ही इस बॉक्स के अंदर कितना स्पेस है वो क्या है, इस बॉक्स का volume. Volume is the space of amount of space occupied by a substance. और वॉल्यूम का फॉर्मूला, अब इसकी यूनिट्स देखनी है आपको, ऐसा यूनिट्स क्या होती हैं वॉल्यूम की, उसके लिए आपको वॉल्यूम का फॉर्मूला देखना होगा, होगा क्योंकि जो वॉल्यूम है ना वो एक बेसिक फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। हमने सात बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ी थी, एक मास, टाइम, ठीक है, और लेंथ, ये हमने पढ़े थे, और भी थी चार, टेम्परेचर एक्सेट्रा। तो हम यहाँ पर सबके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हमने अभी मास के बारे में पढ़ा, वो एक बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है। तो वॉल्यूम एक बेसिक फिजिकल प्रॉपर्टी या क्वांटिटी नहीं है। तो इसकी यूनिट्स हम कैसे निकालेंगे? इसकी यूनिट्स हम वो जो सात बेसिक फिजिकल ऐसा यूनिट्स हैं उनसे निकालेंगे। तो उसके लिए आपको वॉल्यूम का फॉर्मूला पता होना चाहिए। वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है L multiply B multiply H, length breadth height. तो एक्चुअल में तो ये तीनों लेंथ ही होती है, है ना। एक्चुअल में तो ये लेंथ है ना, लंबाई ही है आपको, जो कि स्केल से नापनी होती है, या एक मीटर रोड से नापनी होती हैं, या फिर एक जो इंची टेप होता है उससे नापनी होती हैं।
तो लेंथ की एसआई यूनिट क्या है? मीटर। ब्रेड्थ को भी मीटर में मापते हैं, हाइट को भी। तो वॉल्यूम की एसआई यूनिट क्या हो गई? Metre cube. लेंथ क्यूब दिया हुआ ना, तो लेंथ अगर क्यूब है, घन है, तो घन का फॉर्मूला होता है घन के वॉल्यूम का side multiply side multiply side, है ना, तो लेंथ क्यूब हो गया। अगर हम घनाभ की बात करें क्यूबॉइड की, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला है L into B into H और एसआई यूनिट है मीटर क्यूब। लेकिन यहाँ हम फिर बात करते हैं, हम जब लेबोरेटरी में वॉल्यूम किसी चीज़ का यूज़ करते हैं, हमें तो आपने कभी नहीं सुना होगा कि हम मीटर क्यूब में, आप जैसे आप दूध खरीदते हैं, ठीक है, तो आप या तो किलोग्राम में बोलते हैं या फिर आप बोलते हैं इतने लीटर, वन लीटर या आधा लीटर या दो लीटर। आपने कभी मीटर क्यूब में ख़रीदा दूध? नहीं, क्योंकि हम मीटर क्यूब जो है <clears throat> वो ऐसा ही यूनिट ज़रूर है, लेकिन हम नॉर्मली जो यूनिट यूज़ करते हैं वॉल्यूम की वो है लीटर। और एक लीटर बराबर क्या होता है? एक मीटर क्यूब। आपको ये ध्यान रखना है, आप इसे अपने नोटबुक्स में नोट कर सकते हो। One metre cube is equal to one thousand litre and one litre is equal to one thousand millilitre. ये तो हमें सबको ही पता है, एक लीटर में थाउजेंड मिली लीटर होते हैं। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि one litre is equal to one thousand centimetre cube, ठीक है। One metre cube is equal to one thousand litre and one litre is equal to one thousand centimetre cube. तो अगर आपको मीटर क्यूब को सेंटीमीटर क्यूब में चेंज करना है तो आप कैसे चेंज करोगे? मीटर मीटर क्यूब को सेंटीमीटर क्यूब में चेंज करना है तो कैसे चेंज करोगे? हमें पता है one metre cube is equal to thousand litre, और इसको हम लिख सकते हैं वन मल्टीप्लाई थाउजेंड, है ना। तो one litre one thousand centimetre है। तो ये कन्वर्जन हम बाद में करेंगे, अभी मैं सिंपली आपको यही बता रही हूँ कि आपको क्या ध्यान रखना है इसमें, क्या लर्न करना है। आपको लर्न करना है इसमें कि one metre cube is equal to thousand litre and one litre is equal to thousand millilitre, also one litre is equal to thousand centimetre cube. तो यहाँ से आप देख सकते हो कि एक मिलीलीटर और एक सेंटीमीटर क्यूब ये अप्रोक्सीमेटली बराबर है, ठीक है। तो हमारे पास अब लेबोरेटरी में वॉल्यूम को मेज़र करने के लिए क्या होता है? वॉल्यूम को मेज़र करने के लिए हमारे पास ग्रेजुएटेड सिलेंडर्स होते हैं, इस टाइप के ग्रेजुएटेड सिलेंडर होते हैं। ये आपको लैब को लैब में देखने को मिल जाएगा। इसको ग्रेजुएटेड सिलेंडर कहते हैं। ग्रेजुएटेड सिलेंडर वो होते हैं जिनमें कि साइड में ऐसे इस तरह से मार्किंग होती है, ठीक है, दस ली दस मिलीलीटर, बीस मिलीलीटर, तीस मिलीलीटर, इस तरह से। जैसे स्केल होता है ना, जिन पर स्केल बना हुआ होता है उनको ग्रेजुएटेड, ये सिलेंडर की शेप में है तो ग्रेजुएटेड सिलेंडर। अब इसमें अगर आपको साठ मिलीलीटर कुछ लेना है लिक्विड तो आप यहाँ साठ तक उसको फिल कर लो, अस्सी लेना तो यहाँ तक फिल कर लो, तो आपको ये सही सही थोड़ा थोड़ा सही नाप मिल जाएगा, वॉल्यूम मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको बिल्कुल सही लेना है तो उसके लिए आप ब्यूरेट या पिपेट, ठीक है, पिपेट जो है ये इसमें यहाँ पर एक निशान होता है। ये पिपेट अलग अलग वॉल्यूम की आती हैं, पाँच मिलीलीटर की भी आती है, दस मिलीलीटर की भी होती है, ट्वेंटी की भी होती है, ट्वेंटी फाइव की भी होती है, ठीक है। यहाँ पर मार्क होता है, तो जितने वॉल्यूम की ये पिपेट है उस हिसाब से इसका साइज़ होता है, उतनी छोटी या बड़ी ये हो जाती है। इसको यहाँ से जो है, जिस तरह से आप कोल्ड ड्रिंक पीते हो स्ट्रो से, पाइप से, उस तरह से हमें लिक्विड जो है यहाँ से हमें इससे खींचना पड़ता है, इसको यहाँ तक लाना होता है, ठीक है। ऐसे ही ये ब्यूरेट है जिसको कि पचास मिलीलीटर तक होती है। ऐसे ही ये एक वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है, इसमें भी यहाँ पर निशान होता है और ये भी अलग-अलग वॉल्यूम की होती हैं। हंड्रेड मिलीलीटर की भी होती है, टू फिफ्टी मिलीलीटर की भी होती है, फाइव हंड्रेड मिलीलीटर की भी होती है, वन लीटर की भी होती है, ठीक है। तो इनसे हम जितना हमें वॉल्यूम चाहिए किसी भी लिक्विड का, हम वो मेज़र कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारी फिजिकल क्वांटिटी है, प्रॉपर्टी है, वो है डेंसिटी। डेंसिटी आप सब जानते हैं, डेंसिटी क्या है, density is mass by volume, ठीक है। और ये हमें दिया हुआ है मास बाय वॉल्यूम। अब जो मास है हमें पता है ये एक बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है, इसकी एसआई यूनिट क्या है, किलोग्राम, और वॉल्यूम की एसआई यूनिट क्या है, मीटर क्यूब। तो डेंसिटी की एसआई यूनिट क्या हो गई, किलोग्राम पर मीटर क्यूब। मैं ये आपको दोबारा से भी लिख के बता देती हूँ। डेंसिटी यानी कि हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, घनत्व। ये जिन बच्चों ने टेंथ हिंदी में की है, हिंदी मीडियम से की है, उनके लिए मैं थोड़ा सा हिंदी में भी बता देती हूँ यहाँ पे साथ साथ, ताकि उन्हें कोई दिक्कत ना हो। तो अगर हमें डेंसिटी की यूनिट्स निकालनी, किसी भी आपको किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट्स अगर निकालनी है तो आपको उसका फॉर्मूला पता होना अगर, तो आप आसानी से निकाल सकते हो। तो डेंसिटी का फॉर्मूला है मास बाय वॉल्यूम। अब मास की यूनिट्स लिख दो, वॉल्यूम की यूनिट्स लिख दो, डेंसिटी की यूनिट्स अपने आप आ जाएंगी। जैसा आप नाइन टेंथ में करते थे ना, मास की यूनिट्स हैं एसआई यूनिट्स किलोग्राम, क्योंकि हमें डेंसिटी की एसआई यूनिट फाइंड करनी है। वॉल्यूम की एसआई यूनिट हमने अभी देखा ये है, तो इसकी एसआई यूनिट क्या होगी, किलोग्राम। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है, एक ही मतलब है, किलोग्राम पर मीटर क्यूब या किलोग्राम मीटर क्यूब इनवर्स, ठीक है। लेकिन डेंसिटी की भी हम ये वाली यूनिट कम यूज़ करते हैं। कौन सी यूनिट यूज़ करते हैं हम, डेंसिटी की यूनिट यूज़ करते हैं ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, जो छोटी है, किलोग्राम से ग्राम छोटा है, मीटर से सेंटीमीटर छोटा है, तो हम ये छोटी यूनिट यूज़ करते हैं इसकी, ठीक है। तो अगर आपको कोई कह रहा ना कि ये सब्सटेंस, जैसे हमने कह दिया कि honey is More dense, more dense than water. इसका क्या मतलब है कि शहद का घनत्व ज़्यादा है किससे? वाटर से। तो डेंसिटी एक तरह से आपको देखकर भी पता चल जाता है, कोई चीज़ अगर घनी है ना, घनत्व, घनी, दोनों में रिलेशन समझ रहे हो आप, डेंस, डेंसिटी, डेंस मतलब घना, तो कोई चीज़ जितनी घनी है उतनी ही वो डेंसिटी ज़्यादा है। अब जैसे आपने फॉरेस्ट वगैरह के बारे में, घने जंगल है ना, घने जंगल का मतलब है कि जहाँ पर बहुत नज़दीक नज़दीक पेड़ हैं, और अगर नज़दीक नज़दीक नहीं है, दूर दूर है पेड़, तो वो कम घने होते हैं, यही होता है ना। तो ऐसे ही अगर पार्टिकल्स, जो हनी है, हनी के अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी नज़दीक नज़दीक हैं, ठीक है, जबकि वाटर के अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े कम नज़दीक हैं। देख के पता चल रहा है ना आपको, है ना। तो ये ज़्यादा डेंस है, ये कम डेंस है। ओके, ये हो गया डेंसिटी। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा, अच्छा अब बात आती है, एक ये भी है आपको कि डेंसिटी जो है ना, अगर आपको उसको मेज़र करना है, यूनिट्स तो हमने पता कर ली, डेंसिटी को अगर हमें मेज़र करना है, डेंसिटी निकालनी है किसी सब्सटेंस की, तो कैसे निकालेंगे? वो तो सिंपल है, उसका मास निकाल लो, उसका वॉल्यूम निकाल लो, डेंसिटी के फॉर्मूले में हम पुट करके फाइंड कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट Physical Property है टेम्परेचर। टेम्परेचर किसी भी बॉडी का, किसी भी, अ, सरफेस का, सतह का तापमान, है ना। थर्मोडायनामिक टेम्परेचर भी लिख सकते हैं, सिर्फ टेम्परेचर भी लिख सकते हैं। अब जो टेम्परेचर है ना, इसके लिए तीन अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपने पैमाने बनाए, अपने स्केल बनाए, और वो साइंटिस्ट जो हैं वो हैं सेल्सियस, उनके नाम जो कॉमनली हम बोलते हैं Kelvin, and third is Fahrenheit, है ना। अब बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, केल्विन के बारे में आपने कम सुना होगा, जबकि ये टेम्परेचर की एसआई यूनिट है। अभी तक आपने, आपने स्कूल में ज़रूर पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में केल्विन, टेम्परेचर का एसआई यूनिट केल्विन है। लेकिन जब हम डेली लाइफ में बात करते हैं, आपसे कोई पूछता है कि, अ, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर क्या है, तो आप एकदम से कहते हो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, है ना, पानी का क्वथनांक क्या है, जल का। और अगर आपसे कोई पूछता है कि ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर क्या है, ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर क्या है, या अगर किसी को फीवर आया हुआ होता है तो हम क्या बताते हैं कि 101 डिग्री फ़ारेनहाइट है या फिर 100 डिग्री फ़ारेनहाइट है। तो हमने इनके बारे में सुना हुआ है टेम्परेचर, लेकिन हमने केल्विन के बारे में कम सुना हुआ था। लेकिन केल्विन क्या है, केल्विन टेम्परेचर की एसआई यूनिट है। अब हम समझते हैं इन तीनों में डिफरेंस क्या है। अब जो इन्होंने अपने स्केल बनाए तीनों ने, सबसे पहले हम बात करते हैं सेल्सियस की।
इन्होंने अपना स्केल बनाने के लिए दो एंड पॉइंट्स चुने, दो सिरे चुने। पहला सिरा था freezing point of water, lower, lowest जो था, और फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर क्या होता है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। और दूसरा था, ऊपर वाला सिरा था बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, यानी कि जल का क्वथनांक, वो है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो सेल्सियस ने क्या किया, ज़ीरो से सौ तक का एक पैमाना बनाया, उसको सौ छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं केल्विन की। केल्विन के लिए फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर क्या है? केल्विन के लिए फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है two seventy three point one five degree kelvin. ठीक है, जबकि उसके लिए बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर है seven three seventy three point one five degree kelvin. अब हम बात करते हैं फ़ारेनहाइट की। इनके लिए फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर है टू हंड्रेड ट्वेल्व डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, अब आप देखो इनमें डिफरेंस क्या है, इन दोनों में हंड्रेड का डिफरेंस है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इनमें भी हंड्रेड का डिफरेंस है, लेकिन इनमें कितना डिफरेंस है, वन एटी का डिफरेंस है। अगर आपको सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना है, आपको टेम्परेचर दिया हुआ है, ठीक है, फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, आपको उसको केल्विन में चेंज करना है या फ़ारेनहाइट में चेंज करना है, या फिर फ़ारेनहाइट को इन दोनों में से किसी में चेंज करना है या केल्विन को किसी में चेंज करना है, तो आप कैसे करोगे, आपको पता होना चाहिए वो। उसके लिए मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझा रही हूँ, आप ये नोट कर सकते हो। फ़ारेनहाइट जो है उसका स्केल थर्टी टू से टू हंड्रेड ट्वेल्व तक वन हंड्रेड एटी पार्ट्स में डिवाइड हुआ हुआ था, और केल्विन का हंड्रेड पार्ट्स में और सेल्सियस का भी हंड्रेड पार्ट्स में। ठीक है, अब हम देखते हैं कि कैसे हम सेल्सियस को केल्विन में चेंज करते हैं। अब आप देखो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस जो है कितने केल्विन के बराबर है, two seventy three point one five degree kelvin. हमने यही देखा ना, ये क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है ना। अगर मैं इस ज़ीरो डिग्री सेल्सियस में one degree Celsius one degree जोड़ दूँ तो हो गया वन डिग्री सेल्सियस। तो केल्विन में क्या हो जाएगा, two seventy three point one five plus one. ठीक है, तो ये क्या होगा, two seventy four point one five degree kelvin. ठीक है, तो अगर आपको केल्विन को सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना है तो आपके पास अगर ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस है तो इसको हम मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ ज़ीरो प्लस ट्वेंटी फाइव, है ना। और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस का मतलब क्या है, two seventy three point one five degree kelvin, और ट्वेंटी फाइव को इसमें और ऐड कर दो तो ये हो गया two ninety eight point one five degree kelvin. बहुत ही सिंपल है, सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना बहुत ही आसान है। ये आपने नाइन्थ में भी किया हुआ है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या पॉज करके आप इसको नोट कर लो।
ठीक है, तो अगर आपको डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना है तो हम क्या करते थे, डिग्री सेल्सियस में जितना भी टेम्परेचर दिया हुआ है आपको उसमें 273 ऐड करते थे ना हम नॉर्मली, लेकिन 0.15 भी ऐड कर सकते हैं। तो आपका ये जो आंसर है ये डिग्री केल्विन में आ जाएगा। अब अगर हमें केल्विन को डिग्री सेल्सियस में चेंज करना हो तो, तो हम क्या करते थे, केल्विन में जो भी टेम्परेचर दिया है उसमें से 273.15 डिग्री माइनस कर देते हैं और हमारा आंसर आ जाता है डिग्री सेल्सियस में। बहुत ही सिंपल है ये, सेल्सियस और केल्विन को इंटरचेंज करना बहुत ही सिंपल है। अब हम देखते हैं सेल्सियस को फारेनहाइट में या फारेनहाइट को सेल्सियस में कैसे चेंज करते हैं। यहाँ ये सिंपल क्यों है चेंज करना, क्यों? क्योंकि केल्विन में भी जो डिफरेंस है फ्रीजिंग और फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में वो 100 डिग्री सेल्सियस है, 100 डिग्री है, और डिग्री सेल्सियस में जो डिफरेंस है वो भी 100 है, तो इसलिए इनको चेंज करना ईजी है। लेकिन अब हमें जब सेल्सियस को फारेनहाइट में या फारेनहाइट को सेल्सियस में चेंज करेंगे तो हम देखते हैं कि किस तरह से करेंगे। अब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस जो है कितने फारेनहाइट के बराबर है, 32 डिग्री फारेनहाइट के। अगर मैं डिफरेंस लूँ ज़ीरो से 100 वाला तो 100 डिग्री सेल्सियस कितने के बराबर है, 100 डिग्री, सिर्फ 100 लूँगी मैं सेल्सियस में, 100 degree Celsius is equal to 180। जो सेल्सियस में 100 पार्ट्स हैं, जो मैंने आपको बताया था यहाँ से ज़ीरो से 100 तक 100 पार्ट्स हो गए ना, और फारेनहाइट में है 32 से 212 तक, तो ये 180 पार्ट्स हैं। तो इसके 100 पार्ट्स इसके 180 पार्ट्स के बराबर हैं। तो इसका वन पार्ट जो है सेल्सियस का कितने फारेनहाइट के बराबर हो गया, 180 बाई हंड्रेड, यानी कि इसको आप डिवाइड करो तो आ जाएगा नाइन बाई फाइव फारेनहाइट। ठीक है, वहाँ तो सेल्सियस और केल्विन में वन एक पार्ट सेल्सियस के hundred parts is equal to kelvin के हंड्रेड पार्ट्स, तो वन वन का हो गया। लेकिन यहाँ पर one part in degree Celsius Fahrenheit के कितने पार्ट्स के बराबर है, नाइन बाई फाइव पार्ट्स के। ठीक है, आप इसको नोट डाउन कर लो। फॉर्मूला आप सीधा फॉर्मूला भी लर्न कर सकते हो, इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, आप वो भी लर्न कर सकते हो। लेकिन मैं इसलिए आपको ये समझा रही हूँ, अगर आप फॉर्मूला नहीं भी लर्न कर पाए तो आप अपने आप से इसको फॉर्मूले तक पहुँच जाओगे, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। वो फॉर्मूला आया कैसे आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे अब डिग्री सेल्सियस को फारेनहाइट में चेंज करने से। Zero degree Celsius is equal to thirty two degree Fahrenheit, है ना। अगर मैं इसमें वन ऐड कर दूँ, zero degree Celsius plus one degree Celsius, ठीक है, अभी हमने क्या फाइंड किया था, one degree Celsius is equal to nine by five degree Fahrenheit, यही किया था ना, एक सेल्सियस इतने पार्ट्स। तो हम क्या करेंगे, थर्टी टू तो है ही है, प्लस एक डिग्री सेल्सियस सेल्सियस क्या है, nine by five degree Fahrenheit. ठीक है, इसको मल्टीप्लाई में हम वन करके दिखाएंगे, ये फारेनहाइट में चेंज हो गया। अगर टू डिग्री सेल्सियस है, zero degree Celsius plus two degree Celsius, zero degree Celsius तो थर्टी टू है ही है, और टू डिग्री का क्या करेंगे, nine by five, one part है नाइन बाई फाइव और टू पार्ट है nine by five multiply two. ठीक है, हो गया, ये हो गया वन डिग्री सेल्सियस और ये हो गया टू डिग्री सेल्सियस। तो टू डिग्री सेल्सियस जो है वो कितने फारेनहाइट के बराबर है, वो इतने फारेनहाइट के बराबर है। तो अब मैं इसका एक जनरल फॉर्मूला बना रही हूँ, क्या जितने भी डिग्री सेल्सियस है मैं उसको सिर्फ डिग्री सेल्सियस से लिख रही हूँ, जितने डिग्री भी सेल्सियस है, पच्चीस है, पचास है, कुछ भी है, तो equal to Fahrenheit thirty two plus nine by five multiply Celsius, ये पूरा फारेनहाइट। आगे समझ आपको? अगर यहाँ पर टू डिग्री सेल्सियस था तो यहाँ मल्टीप्लाई टू था, अगर यहाँ वन डिग्री सेल्सियस था तो यहाँ मल्टीप्लाई वन था, अगर यहाँ एक्स डिग्री सेल्सियस है तो यहाँ X nine by five multiply X हो जाएगा। तो मैंने एक्स नहीं लगाया है, मैंने सिर्फ डिग्री सेल्सियस लिखा है। अब मैं आपको एक कन्वर्जन करके दिखाती हूँ, आप बहुत ही आसान है ये फॉर्मूला लर्न कर सकते हो। अगर आपको थर्टी टू डिग्री सेल्सियस को या आपको ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस को चेंज करना है डिग्री फारेनहाइट में, तो हमें पता है कि इसमें होगा थर्टी टू प्लस एक पार्ट होता है नाइन बाई फाइव मल्टीप्लाई पच्चीस पार्ट है अगर सेल्सियस के, तो thirty two plus forty five Fahrenheit आ गया ये डिग्री में, is equal to seventy seven degree Fahrenheit. बहुत ईजी है, ठीक है। ये तो हो गया सेल्सियस को फारेनहाइट में। अगर आपको फारेनहाइट को सेल्सियस में चेंज करना है तो आप इसी फॉर्मूले से ही चलो, degree Celsius is equal to thirty two plus nine by five degree Celsius, ये फारेनहाइट में है, है ना, फारेनहाइट। तो अब इसमें क्या करना है आपका, ये हो जाएगा डिग्री फारेनहाइट को सेल्सियस में चेंज करने के लिए जितना भी आपको डिग्री फारेनहाइट दे रखा है, ठीक है, उसमें से पहले आप थर्टी टू माइनस करोगे और उसको फाइव बाय नाइन से मल्टीप्लाई कर दोगे, यह आंसर आपका आ जाएगा डिग्री सेल्सियस में। आप करके देख सकते हो, बहुत ही सिंपल है, आपने उसी फॉर्मूले में ही वैल्यूज़ पुट कर देनी है बस।
या आप जैसे सेवेंटी सेवन ही ले लेते हैं हम, सेवेंटी सेवन डिग्री फ़ारेनहाइट है, minus thirty two multiply five by nine, ठीक है। ये माइनस करके हमारे पास क्या आ गया, forty five multiply five by nine, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। वही आ गया, जब हमने इसको फ़ारेनहाइट में चेंज किया तो सेवेंटी सेवन, और सेवेंटी सेवन फ़ारेनहाइट को हमने सेल्सियस में चेंज किया तो ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये फॉर्मूला डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में चेंज करने के लिए, और ये फॉर्मूला डिग्री सेल्सियस को डिग्री फ़ारेनहाइट में चेंज करने के लिए, ये आपकी बुक में भी दिया हुआ है, ठीक है, ये दिया हुआ है, आप आसानी से इसको कर सकते हो। एक ही फॉर्मूला लर्न करने की ज़रूरत है, उसके बाद आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए थर्मामीटर्स होते हैं, आप जानते ही हो, दो टाइप के थर्मामीटर होते हैं, clinical thermometer and laboratory thermometer. Clinical thermometer जो होता है, दो टाइप के थर्मामीटर्स हैं, एक है क्लिनिकल, हिंदी में हम इसको डॉक्टरी थर्मामीटर भी कहते हैं, जो कि डॉक्टर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। और दूसरा होता है लेबोरेटरी, जो कि प्रयोगशाला में, लेबोरेटरी में यूज़ होता है वो, ठीक है। ये छोटा होता है, ये कम टेम्परेचर रेंज जो है इसकी वो कम होती है, और जबकि इसकी ये नॉर्मली माइनस टेन से वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक होता है, ठीक है। तो इतना ही ये मेज़र कर सकता है। दो टाइप के थर्मामीटर्स हैं। तो ये हमने पढ़ा कि फिजिकल क्वांटिटीज़ जो हैं उनको कैसे मेज़र करते हैं, उनकी यूनिट्स, एसआई यूनिट्स के बारे में पढ़ा, और हमने ये भी देखा कि हम कैसे केल्विन को सेल्सियस में या फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप इसको साथ साथ नोट करिए और अपनी नोटबुक में ज़रूर लिखना, अदरवाइज़ ये आपको समझ नहीं आएगा। जो भी हमने चेंजेस किए हैं, एक से कन्वर्जन्स किए हैं, वो आपको समझ ऐसे नहीं आएंगी, इसलिए आप इसको ज़रूर नोटबुक में ट्राई करें। और अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी क्लियर नहीं होता है, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। ओके।